हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप अपने फ़ोन में ग्लैंस के ऑप्शन को बंद करना चाहते हैं, इस तरीके से ग्लैंस की जो अलग-अलग इमेज आने लगती हैं, आप इन्हें बंद करना चाहते हैं तो वो कैसे करें। ठीक है, तो अगर आप सेटिंग्स में जाते हैं, सेटिंग्स में जाते हैं और यहाँ पर home screen and lock screen पे जाते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन होता है बंद करने का, बट वो एक टेम्पररी ऑप्शन होता है। मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर Glance for M आई, ये रहा realme, इसे मैंने यहाँ से मान लीजिए ऑफ कर दिया, ठीक है। बट अगर मैं इसे लॉक करता हूँ फ़ोन को और वापस से ऑन करता हूँ, इस तरफ स्वाइप करूँगा तो एक्टिवेट का ऑप्शन फिर आ जाएगा और यहाँ से फिर ये चालू हो जाएगा, फिर ग्लैंस चालू हो जाएगा। बट मैं चाहता हूं कि ग्लैंस पूरी तरीके से हट जाए, तो बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको यहां पर बताया है, तो ध्यान से देखिए। सेटिंग्स में जाएं फ़ोन की और पर्सनलाइजेशन के ऑप्शन पर चले जाएं। अब आपको यहां पर थीम का ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक है। तो देखिए ये एक थीम मैंने इंस्टॉल करके रखी है जो बहुत ही लाइट है, और भी थीम्स आपको मिल जाएगी, ज़्यादातर थीम्स काम की ही है, बट मैं आपको इस थीम से बताऊंगा इसे हटाने का तरीका। तो आपको ये थीम कैसे मिलेगी, आपको ओपन थीम स्टोर पे जाना है, ठीक है, और यहाँ पर फ्री थीम्स का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करें। इसके बाद यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ पर थीम मिल जाएगी, तो आपको इसे अप्लाई करके डाउनलोड कर लेना है। जिस तरीके से देखिए मैंने अप्लाई कर लिया है। तो अब इसके बाद प्रॉब्लम क्या होती है कि यहाँ पर हमारे जो आइकन्स हैं वो चेंज हो जाते हैं। तो हमें आइकन्स हमारे पुराने वाले चाहिए, वॉलपेपर हमारे हमें पुराना वाला चाहिए। तो वो कैसे लाएं, तो सेटिंग्स में चले जाएं और पर्सनलाइजेशन के ऑप्शन पर जाएं, थीम पे जाएं और वापस से थीम पे क्लिक करें। यहाँ पर आप इस तरीके से स्क्रॉल करें तो आपको होम स्क्रीन वॉलपेपर हटा देना है, आइकन हटा देना है, ओनली अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करें तो आपका जो नॉर्मल वॉलपेपर और आइकन है वो आ जाएगा। और यहाँ से मेन बात, लॉक करने के बाद अब आपका ग्लैंस नहीं आएगा। आप कैसे भी इधर उधर कर ले, ग्लैंस नहीं आएगा, बस यहाँ पर आपका अनलॉक करने का ऑप्शन आएगा। तो इस तरीके से आप कंप्लीटली अपने फ़ोन से ग्लैंस को रिमूव कर सकते हैं।